जोतिस सास्त्र के अनुसार रुद्राक्ष में गौरी शंकर रुद्राक्ष का विशिस महत्तु माना जाता है जिसे धार्ण करने से विक्त के जीवन में अनेको लाब होते हैं पुरे शंबन में बता रहे हैं इन दोर के प्रसिद जोतिस अचार पंडित कपिल महराज पुरे शंकर रुद्राक्ष का काफी महत्तु माना गया है और गौरी शंकर रुद्राक्ष के बारे में काफी कुछ महिमा उसकी मानी गई है क्या कुछ बताना चाहें गया कहा गया है कि गोरी शंकर रुद्राक्ष एक एसा रुद्राक्ष कहा गया है जिसमें साक्षात माता पार्वती और शिव का अंश कहा गया है वेसे तो रुद्र जिसका अंश कहा गया उसे रुद्राक्ष कहा गया है और जो गोरी शंकर रुद्राक्ष उसमें स्वेम महादेव और माता पार्वती का वास है कहा गया है कि जिस कन्या को वर की प्राप्ति करनी हो या जिस वर को कन्या की प्राप्ति करनी हो एसा विक्ति अपने जीवन में गोरी शंकर रुद्राक्ष धरण करता है तो उन्हें शिक्रतिशिक्र शुब समाचार की प्राप्ति होती है और जल्दी उनके कारिब सिद्ध होते है जिनको धन की प्राप्ति करनी हो तो उनके लिए भी ये रुद्राक्ष अतिउत्तम कहा गया है और सबसे बड़ी बात है जिसको ग्यान की प्राप्ति करनी हो क्योंकि आप देखेंगे जो जो महादेव को अपने जीवन में गुरू के रूप में मानते हैं उनको महादेव की कृपा से सब कुछ प्राप्त होता है जैसे भगवान परशुराम के जो गुरू थे सूएम महादेव थे तो उन्होंने जो उनका ध्यान करा तो उन्हें सब कुछ प्राप्त हुआ उसी प्रकास से जिसको ग्यान की प्राप्ति करनी हो तो वो गुर्ख दृधराग्ष धारण कर सकता है इसका मंत्र बड़ा सिंपल कहा गयthen ओम गोरी शंकराय नमह इस मंत्र के साथ अगर आप गोरी शंकर रुद्राश को धारण करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो बहुत सारे रुकेवे कारे रहते हैं उन कारेों में आपको गती मिलना चलो हो जाएगी और गोरी शंकर की किरपा प्राप्ति होगी तब तक के लिए ओम नमश्यवाद